नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Jai Sharma और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर हम HDFC ERGO की बात करें तो इंडिया में टॉप मोस्ट कंपनी में उसका नाम आता है जनरल इंश्योरेंस की सर्विसेज में। आप उससे मोटर इंश्योरेंस कराते हैं, आप उससे health insurance कराते हैं, आपको बेस्ट टू बेस्ट सर्विस मिलती है। नंबर वन कंपनी अगर इसको माने तो इसमें कोई दोहराई नहीं है कि ये नंबर वन कंपनी हो सकती है। इसकी सर्विसेज बहुत अच्छी है मार्केट में, इसका जो ब्रांड वैल्यू है कंपनी ने बनाया वो बहुत अच्छा बनाया है। तो बात करेंगे इसी के बारे में। सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि जो इस तरह की हम वीडियो बनाते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कंपनी के बारे में। दोस्तों HDFC ERGO जिस नाम से हम कंपनी को जानते हैं उसमें दो कंपनी का कोलेब्रेशन है। इसमें पहली कंपनी HDFC और दूसरी है अर्गो। तो HDFC India की कंपनी है और अगर अर्गो इंटरनेशनल की बात करें तो एक जर्मनी की कंपनी है। तो दोनों कंपनी मिलके इंडिया में जनरल इंश्योरेंस का काम करती हैं और इंडिया में जनरल इंश्योरेंस की सर्विस देती हैं। बात करते हैं एल और अपोलो म्यूनिक की। तो कुछ टाइम पहले कंपनी ने एल को ख़रीद लिया था, अधिग्रहण कर लिया था, अपनी कंपनी में मिला लिया था। उसके बाद कंपनी ने अपोलो म्यूनिक को भी कंपनी ने ख़रीद लिया और बाद में अपनी कंपनी में मिला लिया। तो अब ये कंपनी काफ़ी बड़ी हो चुकी है, काफ़ी बड़े लेवल पे काम करती है और जो इसका कस्टमर बेस है वो भी काफ़ी बड़ा हो चुका है। अब दोस्तों बात करते हैं HDFC ERGO के कुछ फीचर्स के बारे में। कंपनी क्या क्या आपको फैसिलिटी देती है। कंपनी के जो कैशलेस गैरेजेज हैं वो लगभग 8200 से ज़्यादा हैं पूरे इंडिया, ऑल ओवर इंडिया। तो आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, आप कहीं भी क्लेम कराओ आपको आसानी से कैशलेस क्लेम मिल जाएगा। बात करते हैं रिन्यूअल की। तो रिन्यूअल आप जब तक आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन है तब तक आप रेगुलर करा सकते हो। अगर आपको रेट ठीक मिलता है, आपको प्राइस ठीक लगता है तो आप मान लीजिए आपकी गाड़ी का जो रजिस्ट्रेशन पंद्रह साल तक है तो पंद्रह साल करा सकते हो, दस साल तक है तो दस साल तक इसे आप कंटिन्यू कर सकते हो। पॉलिसी कैंसिलेशन की बात करते हैं तो सिर्फ एक ओनली वैलिड रीजन अगर आप कोई देते हैं तो फिर आपकी पॉलिसी कैंसिल हो सकती है, अदरवाइज मोटर इंश्योरेंस की जो पॉलिसीज़ होती हैं वो कैंसिल नहीं होती। जीरो डे पॉलिसी की बात करते हैं तो सात साल तक कंपनी आपको जीरो डे पॉलिसी देती है। अगर आपके आप क्लेम कम लेते हैं, आपकी पॉलिसी में नो क्लेम बोनस होता है तो आपको आराम से सात साल तक यहाँ पर पॉलिसी मिल जाती है जीरो डेप की। जीरो डेप क्लेम की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको अनलिमिटेड क्लेम मिलते हैं। आप साल में कितने भी क्लेम ले सकते हैं, उसकी कोई लिमिट नहीं है। बहुत सारी कंपनियाँ आपको एक क्लेम देती हैं, कुछ दो क्लेम देती हैं, मैक्सिमम कंपनी आपको दो क्लेम देती हैं, लेकिन HDFC ERGO आपको अनलिमिटेड क्लेम देती है। तो उसमें कोई चिंता करने की बात नहीं, आप कितने भी क्लेम, जितनी बार आपकी गाड़ी लगती है आप हर बार क्लेम उसमें ले सकते हैं। मोटर क्लेम सेटलमेंट की बात करते हैं तो 99% का मोटर क्लेम सेटलमेंट है, जो कि बहुत बढ़िया है। एक परसेंट तो हो सकता है किसी का भी कोई प्रॉब्लम आती है तो हो सकता है, लेकिन 99% का जो सेटलमेंट रेशियो है वो बहुत अच्छा है, काफ़ी अच्छा है। ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम आपको क्लेम में नहीं आने वाली, इसके क्लेम ईजिली कंपनी पास कर देती है। साल्वेज चार्जेस की बात करते हैं तो फाइव परसेंट का चार्जेस लगते हैं। जो भी आपके मेटल पार्ट आपके चेंज होते हैं क्लेम करने पर, तो उसका जो भी आप प्राइस होता है, जो उसका अमाउंट होता है सारा, उसका आपका फाइव परसेंट का आपसे कंपनी चार्ज करती है।
क्लेम सर्विस की बात करते हैं तो बेस्ट क्लेम सर्विस है मार्केट के अंदर, इसको सबसे अच्छी कंपनी में माना जाता है। तो क्लेम सर्विस में इसमें कोई दिक्कत यहाँ पर आपके यहाँ नहीं आने वाली है। अब बात करते हैं कि इस कंपनी से आप कौन-कौन से इंश्योरेंस ले सकते हो, किस किस तरह से आप अपनी गाड़ी को सिक्योर कर सकते हो। तो सबसे पहला जो मैंडेटरी इंश्योरेंस है वो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस। तो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस आप यहाँ से ले सकते हो। थर्ड पार्टी के साथ आपको पीए कवर मैंडेटरी होता है, ये भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। और उसके साथ में जो पैसेंजर कवर होते हैं, जिसमें कि आपको एक लाख या दो लाख तक का, मैक्सिमम दो लाख तक का कवर आपको आ, मिल जाता है, जिसमें कि आपको सिर्फ सौ रुपये पर पैसेंजर चुकाने होते हैं। तो वो कवर भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। तो थर्ड पार्टी के साथ पीए कवर और पैसेंजर का कवर यहाँ पर आप ले सकते हो। थर्ड पार्टी में इसके अलावा आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलेगा। दूसरे नंबर पर दोस्तों आता है कॉम्प्रहेंसिव इंश्योरेंस। आप कॉम्प्रहेंसिव इंश्योरेंस भी यहाँ से ले सकते हैं, जिसमें आपको दो सेक्शन मिलते हैं, ऑन डैमेज और एक थर्ड पार्टी। जब आप कॉम्प्रहेंसिव इंश्योरेंस लेते हैं तो आपको दोनों चीज़ें एक ही पॉलिसी में मिलती हैं, उसको बोलते हैं कॉम्प्रहेंसिव। ये दोनों को मिलाकर ही कॉम्प्रहेंसिव इंश्योरेंस बनता है। लेकिन अगर आपने कोई नई गाड़ी ली है और उसको तीन साल तक आप उसको यूज़ करते हैं तो आपको ऑन डैमेज पॉलिसी अलग करानी पड़ती है, थर्ड पार्टी अलग करानी पड़ती है। चौथे साल से आप इसको कॉम्प्रहेंसिव इंश्योरेंस कराते हैं पॉलिसी को, तो ये फ़र्क रहता है इसमें कि कॉम्प्रहेंसिव लेंगे तो आपको दोनों चीज़ मिलेंगी, लेकिन अगर ऑन डैमेज लेंगे तो अलग मिलेगा, थर्ड पार्टी लेंगे तो अलग मिलेगा। अब जब कॉम्प्रहेंसिव लेते हैं तो थर्ड पार्टी के साथ पीए कवर और पैसेंजर मिल जाता है, ऑन डैमेज के साथ रोड साइड असिस्टेंस और उसकी रिप्लेसमेंट आप इसमें ले सकते हैं, ये कॉम्प्रहेंसिव पॉलिसी में है। लेकिन अगर आप सिर्फ ऑन डैमेज ले रहे हैं तो ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी, लेकिन सिर्फ थर्ड पार्टी ले रहे हैं तो ये चीज़ आप इसमें ऐड कर सकते हो। ये चीज़ आप इसके साथ ऐड नहीं कर सकते, और ये जो चीज़ें हैं रोड साइड असिस्टेंस की रिप्लेसमेंट, ये आप थर्ड पार्टी के साथ यहाँ पर ऐड नहीं कर सकते। तो कॉम्प्रहेंसिव लेंगे तो ऑन डैमेज अलग मिलेगा, थर्ड पार्टी मिलेगा, एक ही पॉलिसी में आपको दोनों मिल जाएंगी। लेकिन ऑन डैमेज और थर्ड पार्टी अलग अलग लेते हैं तो ऑन डैमेज के साथ आप ये चीज़ ले सकते हैं, थर्ड पार्टी के साथ आप ये चीज़ ले सकते हैं। और ये दोनों चीज़ें आप अलग अलग कंपनी से भी ले सकते हैं। मान लीजिए थर्ड पार्टी आपका किसी और कंपनी से चल रहा है, लेकिन आप चाहें तो ऑन डैमेज आप HDFC ERGO से ले सकते हैं, या फिर अगर आपका third party HDFC ERGO से चल रहा है तो ये जो ऑन डैमेज है ये किसी और कंपनी से ले सकते हैं, सिर्फ तीन साल तक, शुरू के तीन साल तक। तीन साल के बाद जब चौथे साल में आपकी पॉलिसी जाती है तो फिर वो कॉम्प्रहेंसिव चली जाती है, और फिर दोनों चीज़ें चाहे ऑन डैमेज हो या थर्ड पार्टी हो, दोनों चीज़ें आपको एक ही कंपनी से वहाँ पर लेनी पड़ती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि जब आप एच डी एफ सी से इंश्योरेंस कराते हैं, आप कॉम्प्रहेंसिव या ऑन डैमेज इंश्योरेंस कराते हैं, तब आप क्या क्या एड ऑन वहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। ये एड ऑन जो होंगे वो थर्ड पार्टी के साथ एप्लीकेबल नहीं होंगे, सिर्फ आपको ऑन डैमेज या कॉम्प्रहेंसिव इंश्योरेंस में ही मिलेंगे। जिसमें पहला एड ऑन है जीरो डेप का। आप जीरो डेप एड ऑन लेते हैं तो फिर जो पैसा आपको फिफ्टी परसेंट आपको देना होता है, फिफ्टी परसेंट कंपनी को देना होता है, वो पैसा नाइन्टी परसेंट कंपनी पे करती है और आपको टेन परसेंट के आसपास देना होता है। अगर आप कंज्यूमेबल ऐड करते हैं तो कुछ कंज्यूमेबल आइटम होते हैं आपकी गाड़ी में, तो वो उनका भी पैसा जो लगभग पाँच परसेंट के आसपास होता है, पाँच से सात परसेंट के आसपास, वो भी उसमें ऐड हो जाता है। लगभग ninety five ninety six percent पैसा कंपनी पे करती है और आपको सिर्फ पाँच परसेंट के आसपास वहाँ पर पे करना होता है। बात करते हैं इंजन कवर की, तो मान लीजिए अगर एक्सीडेंट से होता है तो आपका इंजन उसमें कवर होता है, लेकिन अगर इंजन में पानी चला जाए, कूलेंट लीक हो जाए या फिर कोई और प्रॉब्लम पानी की वजह से आ जाए, इंजन सीज हो जाए, तो उस कंडीशन में इंजन और गियर बॉक्स का जो कवर होता है वो काम आता है। अगर इंजन कवर आप नहीं लेंगे तो फिर आपकी गाड़ी में अगर पानी चला गया, आपकी गाड़ी का इंजन सीज हो गया, तो वो काम नहीं करेगा, तो आपको क्लेम उसमें नहीं मिलने वाला है। एक्सीडेंट में तो बाई डिफ़ॉल्ट कवर होता है, जीरो डेप कंज्यूमेबल के साथ में कवर हो जाता है, लेकिन अगर आपको इंजन को अलग से ऐड कराना है पानी से बचाने के लिए, मान लीजिए पानी गया उसके अंदर या फिर कूलेंट निकल गया, तो उस कंडीशन में इंजन का जो कवर होता है वो उसको कवर कर लेता है और सारा खर्चा कंपनी इसको आपको पे कर देती है। बात करते हैं रिटर्न टू इनवॉइस की। तो दोस्तों अगर आपकी गाड़ी चोरी होती है, गाड़ी में आग लगती है, टोटल लॉस होती है, उस कंडीशन में जितने की आपने गाड़ी ली होती है, इस एड ऑन को ऐड करने के बाद उतने पैसे आपको पूरे मिल जाते हैं जितने की आपने गाड़ी खरीदी है, चाहे उसके पैसे तीन साल हो चुके हों। अगर मान लीजिए आपने गाड़ी खरीदी ग्यारह लाख रुपए की, उसको चलते चलते तीन साल हो गए गाड़ी को, तब भी चोरी होने पर आपको ग्यारह लाख पूरे के पूरे वहाँ पर कंपनी दे देती है। बात करते हैं आर एस ए की। तो आर एस ए में आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं, रोड साइड असिस्टेंस आपको मिल जाता है, उसके अंदर रोड की सर्विसेज मिल जाती हैं। आपकी गाड़ी कोई ख़राब होती है, कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको कंपनी की तरफ से एक नंबर मिलता है, उस नंबर पर कॉल करिए और कंपनी की गाड़ी आपको वहाँ पर आ जाएगी और आपकी गाड़ी को नियर बाय सर्विस सेंटर तक छोड़ के वहाँ पर आ जाएगी। तो इस तरह की सर्विसेज मिलती हैं। उसके अलावा कभी पेट्रोल ख़त्म हो जाए तो आपको उसमें पेट्रोल अवेलेबल हो जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आपकी चाबी उसमें गाड़ी में रह जाए, आपकी गाड़ी लॉक हो जाए तो उसको अनलॉक करके देते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें आपको आर एस में मिल जाती हैं, इसको भी आप ले सकते हैं। की रिप्लेसमेंट की बात करते हैं तो मान लीजिए आपकी चाबी ख़राब हो जाए, चाबी खो जाए या लॉक ख़राब हो जाए, तो उस कंडीशन में आपकी की जो रिप्लेसमेंट होती है वो आपकी काम आ जाती है, तो उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। चाबी अगर आपकी खोती है तो उसको भी आप नया बनवा सकते हैं। बात करते हैं टायर कवर की। तो दोस्तों एक्सीडेंट में टायर कवर होते हैं, लेकिन इन केस चलते हुए टायर अगर फट जाए तो वो कवर नहीं होते, तो उसके लिए आप टायर कवर अलग से ले सकते हैं। इस एड ऑन को ऐड करने के बाद अगर आपका टायर फटता है तो कंपनी जितना घिसा हुआ टायर होता है उसको हटाकर बाकी परसेंटेज आपको वहाँ पर पे कर देती है। बात करते हैं नो क्लेम बोनस प्रोटेक्शन की, तो इसको आप ले सकते हैं। No claim bonus protection add करने के बाद अगर आप क्लेम लेते हैं तो आपके नो क्लेम बोनस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, वो जितना है उतना का उतना ही रहता है। तो ये सबसे बढ़िया ऑप्शन है, आप एनसीबी प्रोटेक्शन ले सकते हैं। मान लीजिए आपका जो एनसीबी है वो पैंतालीस परसेंट के आसपास है, आपको क्लेम लेना पड़ गया, मजबूरी मजबूरन आपको क्लेम लेना पड़ गया, तो उस कंडीशन में जो नो क्लेम बोनस है वो पैंतालीस ही रहेगा, घटेगा नहीं, और आपको वहाँ पर क्लेम भी मिल जाएगा। तो ये सारे ऑर्डर यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं HDFC ERGO के साथ। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ चार्जेस की कि इस पॉलिसी में आपके क्या क्या चार्जेस लगते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला चार्ज आपका फाइल चार्ज का। कोई भी क्लेम आप लेते हैं तो अगर आपकी गाड़ी 1500 सीसी से नीचे है तो लगेंगे हज़ार रुपये जो फाइल चार्ज के होंगे। अगर आपकी गाड़ी 1500 सीसी से ऊपर की है तो आपके लगेंगे दो हज़ार रुपये, जो कि स्टैंडर्ड चार्जेज है, उसमें कोई भी ऊपर नीचे नहीं हो सकता। बात करते हैं साल्वेज चार्जेस की। तो आपकी गाड़ी में जब क्लेम आता है तो उसमें जो भी मेटल पार्ट होगा, मेटल पार्ट का जो प्राइस होगा, उस प्राइस का फाइव परसेंट कंपनी आपसे चार्ज करती है साल्वेज चार्जेस में। वो कुछ इस तरीके का चार्जेस होता है कि मतलब आपका जो साल्वेज निकला, आपका जो कबाड़ उसमें से निकला है, उसको डैमेज करने के लिए, उसको हटाने के लिए वो चार्जेस लेते हैं फाइव परसेंट का। तो वो लगभग सारी कंपनियाँ लेती हैं। अगर टाटा एजी की बात करें, टाटा नहीं लेती, सिर्फ बाकी उसके अलावा सारी कंपनियाँ वहाँ पर चार्ज करती हैं। बात करते हैं कंज्यूमर चार्जेस की, तो ये भी चार्जेस आपकी गाड़ी में लगते हैं, बहुत सारी कंज्यूमर आइटम होते हैं उनके, लेकिन अगर आप कंज्यूमर का आइटम ले लेते हैं तो ये आपका नहीं लगेगा। बात करते हैं रोड साइड असिस्टेंस की, तो दोस्तों रोड साइड असिस्टेंस में 50 किलोमीटर तक आपका फ्री होता है। अगर आपकी जो गाड़ी है वो सर्विस सेंटर से 50 किलोमीटर दूर है तो आपका कोई चार्जेस नहीं लगेगा, लेकिन अगर उससे ज़्यादा दूर है तो ऊपर के जो किलोमीटर होते हैं, जैसे मान लीजिए 70 किलोमीटर है तो 20 किलोमीटर के आपके चार्जेस लगेंगे, जो कि बीस रुपये से लेकर तीस रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से चार्जेस उसमें लग सकते हैं। डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी, अलग अलग कंपनियों का अलग अलग चार्जेस होता है। बात करते हैं टायर डेप्रिसिएशन का, तो दोस्तों अगर टायर चलते हुए फट जाता है, कंपनी उसको रिप्लेस करती है, तो उसमें जितना परसेंट टायर घिसा होता है उसी हिसाब से कंपनी उसको आपको पे करती है। मान लीजिए फिफ्टी परसेंट घिसा हुआ है तो आपको फिफ्टी परसेंट पे करेगी, सेवेंटी परसेंट घिसा हुआ है तो थर्टी परसेंट पे करेगी, अगर बीस परसेंट घिसा घिसा हुआ है तो फिर उसको एट्टी परसेंट कंपनी आपको उसमें पे कर देगी। बात करते हैं की क्लेम की, तो जब भी आप की का क्लेम लेते हैं तो फिर आपको लग ढाई सौ रुपये का आपको फाइल चार्ज वहाँ भी पे करना पड़ता है। बात करते हैं सीएनजी की। अपनी गाड़ी में अगर आप सीएनजी ऐड करते हैं, आपने एक्सटर्नल सीएनजी लगवा रखी है, तो फिर उसमें साठ रुपये थर्ड पार्टी के लगते हैं और उसके अलावा जो भी आपकी सीएनजी की वैल्यू होती है उस वैल्यू का चार परसेंट आपसे कंपनी वहाँ पे चार्ज करती है प्लस जीएसटी। मान लीजिए आपकी गाड़ी की जो सीएनजी है उसमें वैल्यू उसकी चालीस हज़ार रुपये है, तो सोलह सौ रुपये प्लस जीएसटी आपसे चार्ज करेगी, प्लस उसमें साठ रुपये का एक थर्ड पार्टी का चार्ज होगा, वो भी आपसे कंपनी ले लेगी। बात करते हैं इलेक्ट्रिकल या नॉन इलेक्ट्रिकल आइटम्स। दोस्तों जब भी आप अपनी गाड़ी में कुछ अलग से एक्सेसरीज लगवाते हैं, जैसे कि आपके अलॉय व्हील हो गए, टायर हो गए, या फिर आपके इलेक्ट्रिकल आइटम्स हो गए, कुछ सिस्टम हो गया आपकी गाड़ी में, तो ये चीज़ें आप लगाते हैं तो उनको भी अलग से ऐड करना पड़ता है। अगर आप ऐड नहीं करेंगे तो कंपनी आपको इसमें कुछ भी पे नहीं करेगी। तो इनको ऐड करने के लिए भी जितनी उसकी वैल्यू होती है उस वैल्यू का आपका चार परसेंट आपको पे करना पड़ता है और वो सारी चीज़ें आपकी पॉलिसी में ऐड हो जाती है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं प्रीमियम की। तो दोस्तों जो भी प्रीमियम आता है वो अलग अलग पैरामीटर्स के हिसाब से आता है। अगर थर्ड पार्टी है तो थर्ड पार्टी का प्रीमियम फिक्स होता है, हर स्टेट में फिक्स होता है और सारी कंपनियों का फिक्स होता है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं हो सकते। हज़ार सीसी से नीचे का प्रीमियम अलग है, हज़ार से पंद्रह सीसी के बीच का प्रीमियम अलग है और पंद्रह सौ से ऊपर का सीसी का प्रीमियम अलग है। तो तीनों कैटेगरी अलग अलग आती हैं, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हो सकते किसी भी कंपनी में। अब बात करते हैं ऑन डैमेज और कम्प्रहेंसिव की। तो दोस्तों यहाँ पर चीज़ें काफ़ी बदल जाती हैं और काफ़ी पैरामीटर्स होते हैं, उनके ऊपर ही डिपेंड करता है कि आपका प्रीमियम कितना आने वाला है। जैसे फ्यूल टाइप, दोस्तों अगर आपकी गाड़ी डीजल है, पेट्रोल है, इलेक्ट्रिक है, सीएनजी है, तो चारों में अलग अलग प्रीमियम आएगा, चारों में अलग अलग डिस्काउंट मिलेगा आपको। एनसीबी डिस्काउंट होगा वो आपको जितना आपका पुराना होगा उस हिसाब से आपको मिलेगा। अगर आपने क्लेम लिया हो तो सबको ज़ीरो मिलेगा, अगर आपका बीस परसेंट है तो पच्चीस मिलेगा, पच्चीस है तो पैंतीस मिलेगा, तो उस हिसाब से ये डिस्काउंट बढ़ेगा। कमर्शियल डिस्काउंट की बात करते हैं तो कुछ गाड़ियों में आपको ज़्यादा मिलता है, सेवेंटी फाइव एट्टी परसेंट तक मिलता है, कई गाड़ियों में आपको टेन परसेंट और कई गाड़ी में आपको लोडिंग मिलती है। जैसे स्कॉडा की गाड़ी में आपको लोडिंग मिल जाती है, वॉक्सवैगन की गाड़ी में लोडिंग मिलती है, बात करें अगर महिंद्रा की एक्स यू वी सात सौ की, तो उसमें आपको एट्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, सेवेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट मिलता है। इनोवा में आपको डिस्काउंट मिल जाता है। फॉर्चूनर काफ़ी जगह डिक्लाइन है, तो डिपेंड करता है कि आपकी गाड़ी कौन सी है, आपकी गाड़ी का मॉडल कौन सा है, तब आपको उसमें कमर्शियल डिस्काउंट कंपनी उसमें देती है। जोन की बात करते हैं तो जोन वन टू थ्री सिटीज़ में आपको, मेट्रो सिटीज़ में आपको प्रीमियम थोड़ा ज़्यादा आएगा और जोन टू में आपको थोड़ा कम आएगा, और जोन थ्री में और आपका कम आएगा। जहाँ पर एक्सीडेंट के चांसेस वहाँ कम है तो वहाँ प्रीमियम कम आएगा, जहाँ चांसेस ज़्यादा है वहाँ पर आपका प्रीमियम थोड़ा ज़्यादा आएगा। कार मॉडल की बात करते हैं, कार मॉडल है, वेरिएंट है, कौन सी गाड़ी है, गाड़ी का कौन सा वेरिएंट है, ये भी डिपेंड करेगा, इसके हिसाब से भी प्रीमियम आपका वहाँ पर डिसाइड होता है। बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग ईयर की, तो मैन्युफैक्चरिंग ईयर के हिसाब से भी आपका प्रीमियम आता है। जैसे मान लीजिए आपकी गाड़ी 2023 मॉडल है या 22 मॉडल है तो आपका जीरो डेप का रेट कम आता है तो प्रीमियम थोड़ा कम आएगा। लेकिन अगर आपकी वही गाड़ी 2017 मॉडल 18 मॉडल है तो आपका प्रीमियम जो जीरो डेप का रेट है वो थोड़ा ज़्यादा आएगा, तो प्रीमियम ज़्यादा होने के चांसेस रहते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, इन सारी चीज़ों से ही आपका प्रीमियम कैलकुलेट होता है। ये फिक्स रहेगा, लेकिन ये प्रीमियम जो आपका ऑन डैमेज और कॉम्प्रिहेंसिव का प्रीमियम है वो आपका हर गाड़ी पर हर मॉडल पर अलग अलग आता है। कभी भी सेम गाड़ी सेम मॉडल पर भी प्रीमियम ऐसा हो सकता है कि अलग अलग आए। उसके अलावा हर गाड़ी पर, हर वेरिएंट पर, हर कार कंपनी का जो इंश्योरेंस का जो प्रीमियम होता है, हर गाड़ी का जो प्रीमियम होता है वो अलग अलग आएगा, कभी भी सेम नहीं आने वाला। दोस्तों उसके अलावा आप थोड़ा सा खिलवाड़ और कर सकते हैं पॉलिसी के साथ, जिसमें कि ये चीज़ें भी आप कर सकते हैं, देख सकते हैं, अगर आप इसमें से कुछ चीज़ अवेल कर पाएँ, अगर आप कोई मतलब की हो तो। जैसे वॉलंटरी एक्सेस की बात करते हैं तो जहां आपके चार्जेस हज़ार रुपये या दो हज़ार रुपये लगते हैं, वहाँ वॉलंटरी एक्सेस अगर लेते हैं जहाँ पर आपके चार्जेस हज़ार की जगह पाँच हज़ार रुपये लगेंगे, तो आपको प्रीमियम में थोड़ा सा डिस्काउंट आपको मिल सकता है। ऐसा आप तब कर सकते हैं जब आपकी पॉलिसी काफ़ी पुरानी हो चुकी है, आपको लगता नहीं है आपकी गाड़ी की वैल्यू काफ़ी कम हो चुकी है, आपको लगता है कि भाई मुझे क्लेम नहीं जो नहीं पड़ सकती, तो उस टाइम पर आप इसे देख सकते हैं। तो फाइल जो फाइल चार्ज आपका लगेगा क्लेम के टाइम पर वो हज़ार की जगह आपका उससे बढ़ के पाँच हज़ार सात हज़ार तक आपका लग सकता है। बात करते हैं एंटी थेफ्ट डिवाइस की। दोस्तों अगर आपकी गाड़ी के अंदर कोई ऐसा डिवाइस लगा हुआ है, जैसे कि मान लीजिए जीपीएस लगा हुआ है या फिर कुछ और डिवाइस लगा है जो आपकी गाड़ी को चोरी होने से बचाता है, तो उस डिवाइस का भी आप डिस्काउंट ले सकते हैं। और एंटी थेफ्ट डिवाइस के नाम पर आपको कुछ डिस्काउंट जो कि 200 से 300 रुपये के आसपास होता है वो आपको आसानी से वहाँ पर मिल जाता है। बात करते हैं मेंबर ऑफ एएआई। अगर आप मेंबर ऑफ एएआई हैं, मतलब ऑटोमोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के मेंबर हैं आप, तो फिर आप कुछ डिस्काउंट वहाँ भी ले सकते हैं। बात करते हैं व्हीकल मॉडिफाइड फॉर हैंडीकैप्ड। अगर आपका व्हीकल मॉडिफाइड है हैंडीकैप्ड के लिए तो भी आपको कुछ डिस्काउंट में मिल जाएगा, उसके लिए भी आप एलिजिबल हैं। बात करते हैं TPPD restricted to six thousand। दोस्तों आपका जो थर्ड पार्टी की लिमिट होती है वो होती है साढ़े सात लाख रुपए प्रॉपर्टी डैमेज की। आप उसको साढ़े सात से घटाकर छः हज़ार रुपये कर सकते हैं।
अगर ऐसा आप करते हैं तो आपको कुछ डिस्काउंट मिलता है जो कि दो सौ से तीन सौ रुपये हो सकता है, तो वो भी आप कर सकते हैं, लेकिन आपको नहीं करना चाहिए। जो लिमिट आपके साढ़े सात लाख थे वो घट के आपके छः हज़ार रुपये रह जाती है, बाकी सारा पैसा आपको खुद देना पड़ता है क्लेम के टाइम पे। तो ये आपको नहीं करना चाहिए, लेकिन ये चीज़ें होती हैं, ये भी आप उसमें देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का video H D F C Ergo car insurance को लेकर। दोस्तों HDFC ERGO एक बेहतरीन कंपनी है, आप कभी भी बिना डाउट किए, बिना आंख बंद करके इस इस कंपनी की इंश्योरेंस को परचेज़ कर सकते हैं। चाहे आप health insurance परचेज़ कर रहे हैं, चाहे आप कार इंश्योरेंस परचेज़ कर सकते हैं। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मेरा पर्सनल जो मैंने अभी तक एक्सपीरियंस किया है पिछले आठ दस सालों में। जितने भी हम लोग पॉलिसी सेल करते हैं, हम लोग क्लेम कराते हैं, तो हमने ये देखा है कि HDFC ERGO की पॉलिसीज़ में क्लेम में कोई दिक्कत वहाँ पर नहीं आती। साल्वेज चार्जेस जो पाँच परसेंट कंपनी देती है, अगर आप आ, बात करते हैं कंपनी के एजेंट से बात करते हैं, कंपनी से बात करते हैं या फिर सर्वेयर से बात करते हैं, तो कभी-कभी कंपनी उन चार्जेस को भी वहाँ पर छोड़ देती है, फ्री कर देती है। तो दोस्तों एच डी एफ सी पर आप आसानी से भरोसा कर सकते हैं, आप आसानी से उस कंपनी का इंश्योरेंस आप अपनी मोटर के लिए, अपनी गाड़ी के लिए, अपनी बाइक के लिए, अपना health insurance कराना चाहें तो भी आप HDFC ERGO से आसानी से ले सकते हैं बिना किसी डाउट के। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो HDFC ERGO को लेकर। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई सजेशन आपको अगर देना है तो वो हमें दे सकते हैं, कोई सुझाव देना चाहें वो हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। उसके अलावा हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपको अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जो इस तरह की वीडियो हम बनाते हैं उसको नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो हेल्पफुल है तो फिर अपने दोस्तों में भी, अपने ग्रुप्स में भी इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।